इन मुस्लिम हीरोईनों ने बनाया हिंदू एक्टर को अपना जीवन साथी, नमबर एक सुनील दत्थ और नर्गिस इस कड़ी में पहला नाम आता है, पुराने जमाने की सुपर हिट एक्ट्रेस नर्गिस दत्थ का, नर्गिस का असली नाम फातिमा राशिद था, और सुनील दत्थ भी फिल्मों में नाम बदल कर आये थे, बता दें कि उनका असली नाम बलराज दत्थ था, नर्गिस और सुनील की मुलाकात ब्लॉक बस्टर फिल्म मदर इंडिया के सेट पर हुई थी, इस दोरान दोनों में प्यार परवान चड़ा और दोनों ने शादी करने का फैसला लिया, आज दोनों ही सुपरस्टार हमारे बीच नहीं है, लेकिन इनके बेटे और सुपरहिट एक्टर संजय दत्थ बॉलिवुड में बड़ा नाम कमा रहे हैं, नमबर दो, किशोर कुमार और मधुबाला, अपनी खूबसूर्ती के लिए आज भी पहचान रखने वाली एक्टरेस मधुबाला ने फिल्म सिनेमा के जाने माने नाम किशोर कुमार के साथ शादी की थी, मधुबाला का असली नाम मुम्ताज जहां बेगम दहलवी था, रहे किशोर कुमार से विवाह कर लिया, किशोर कुमार की ये दूसरी शादी थी, किशोर की पहली पतनी का नाम रूमा गुहा ठाकुर था, बता दें कि किशोर ने मधुबाला की मौत के बाद भी और दो शादी की थी, नमबर तीन, सुनील शेटी और माना कादरी, फिल्म इंडस्ट्री के फिट मैन सुनील शेटी ने भी अपना हमसफर एक मुसलिम लड़की माना कादरी को चुना, सुनील को माना से पहली ही नजर में प्यार हो गया था, इसके बाद दोनों ने शादी कर ली, सुनील शेटी ने फिल्मों में ज्यादा तर सपोर्टिंग रोल ही किये हैं, वहीं, बात करें, माना की तो बिजनेस के मामले में वह सुनील से भी ज्यादा कमाती है, बता दें कि सुनील की बेटी आथिया शेटी बॉलिवुड में फिल्म हीरो से डेब्यू कर चुकी है, और अब उनका बेटा अहान भी बॉलिवुड में नजर आने वाला है, नमबर चार, मनोज वाजपई और शबाना रजा, बालिवुड के मंजे हुए कलाकार मनोज वाजपई ने एक्ट्रिस शबाना रजा से शादी की थी, शबाना फिल्म करीब में एक्टर बाबी देवल के साथ नजर आई थी, उनकी फिल्म का एक गाना चोरी-चोरी दिल ने कहा, आज भी नौजवानों को याद है, बता दें कि शादी से पहले दोनों ने एक दूजे के साथ काफी समय तक डेट भी की, आज दोनों की एक बेटी भी है, बात करें फिल्मी करियर की तो शबाना घर ग्रस्ती संभाल रही है, और मनोज ने बालीवुड में अपना दमदार अभिनाय कायम रखा हुआ है, नमबर पाँच, संजय दत्त दिलनवाज, बालीवुड के संजु बाबा आज किसी पहचान के मोहताज नहीं है, उन्होंने अपने माबाप नर्गिस और सुनील दत्त की तरह बालीवुड में अपनी इमेज कायम रखी है, संजय मान्यता से शादी करने से पहले दो शादी कर चुके थे, संजय ने पहली शादी एक्टरेस रिचा शर्मा से की थी, दोस्तों, इन में से आपका फेवरेट एक्टर कौन सा है, हमें कमेंट करके बताएं, धन्यवाद.